नमस्कार, मैं Kumar Shyam, the panchayat में आपका स्वागत है। mokama tal किसानों की उम्मीद और उनका दाल कटोरा बाढ़ और नदी के गाद की भेंट चल रहा है। जो किसान कभी एक फसल की उपज से खुशहाल जीवन बिता रहे थे, उन्हें दो फसल का सपना दिखाकर एक फसल से भी वंचित कर दिया गया। बाढ़ की समस्या ने किसानों के लिए दलहन की एक फसल को भी बीते दो साल से सपने में बदल दिया है। ये विडंबना ही है कि देश का दूसरा सबसे ज़्यादा दाल उत्पादन करने वाला mokama tal के किसानों को अब दाल खरीदना पड़ रहा है। बाढ़ की समस्या ने किसानों की खेती पर ऐसा ग्रहण लगाया है कि पिछले दो साल से बहेड़िया, मरांची, ओंटा टाल सहित mokama tal का कुछ कृषि क्षेत्र मिलाकर लगभग तीस हजार हेक्टेयर भूमि पर दलहन की खेती नहीं हो सकी। अब आप ही बताएं कि किसान किसे दोष दे, बाढ़ को या फिर बाढ़ से निजात दिलाने का वादा करने वाले नीतीश सरकार को। उक्त बातें सवालिया लहजे में बोलते हुए करीब सौ बीघे से अधिक की खेती करने वाले ओंटा के किसान प्रणव प्रताप हमसे कहते हैं कि यहाँ के किसान खेती ही जानते हैं और खेती ही करना चाहते हैं, लेकिन स्थिति ऐसी हो गई है कि अब किसान पलायन को मजबूर हो रहे हैं। हालांकि यह हाल सिर्फ प्रणव का नहीं है, बल्कि अन्य किसान परिवारों का भी है। जब हमने गांव के अन्य किसानों से बात की तो उन्होंने भी हमें यही बताया कि बाढ़ का पानी लंबे समय तक खेतों में फंसे रहने के कारण दलहन की खेती नहीं हो सकी और इसके चलते आर्थिक स्थिति ठीक नहीं है। मरांची टाल के सत्तर वर्षीय किसान अरविंद सिंह बताते हैं कि मैंने अपने अब तक के जीवन में कभी ये नहीं देखा कि टाल के किसान खेती छोड़ पलायन कर रहे हों, लेकिन आज सरकारी दुर्व्यवस्था के कारण कई किसान खेती छोड़ चुके हैं तो कई किसान खेती करने से डर रहे हैं। किसानों को उनकी लागत निकलने का भी भरोसा मर चुका है और इसका मुख्य कारण है टाल में बाढ़ और जल जमाव की समस्या। आठ बीघा खेत के मालिक पैंतालीस वर्षीय किसान पवन कुमार बारह से पंद्रह बीघा खेत किराए पर लेते हैं और कुल करीब बाईस बीघे की खेती करते हैं। पवन कुमार बाढ़ के पानी से भरे टाल के खेतों की तरफ इशारा करते हुए कहते हैं कि यही मेरी रोजी रोटी है, यहीं से मेरा पूरा परिवार चलता है, कोई दूसरा रोजगार नहीं है। दो साल से खेती नहीं कर पाए हैं। बाढ़ की वजह से देरी से खेती करने की कोशिश तो की तो नुकसान ने कमर तोड़ दिया। अब खेती की हिम्मत नहीं जुटा पा रहे हैं। पवन को डर है कि अगर इस बार भी समय से पानी टाल से नहीं निकला तो कर्ज लेने की नौबत आ जाएगी। टाल में पानी की समस्या क्या है? गौरतलब है कि एक लाख छह हजार दो सौ हेक्टेयर में फैले mokama tal के निचले हिस्से वाले कृषि क्षेत्र बहेड़िया, मरांची, ओंटा टाल सहित mokama tal में जल जमाव एक तय समय से अधिक हो रहा है। लगातार दूसरे साल जल जमाव के कारण बुआई नहीं होने से लाखों परिवारों पर आर्थिक संकट मंडरा रहा है। जल जमाव की समस्या टाल क्षेत्र में वर्षों से है।
अच्छी फसल के लिए जिस तरह से इस टाल क्षेत्र को डूबना ज़रूरी है, उसी प्रकार बुआई के लिए उचित समय पर पानी का निकलना भी ज़रूरी है। bihar के क्षेत्र से करीब दर्जन भर नदियां इस ताल क्षेत्र में प्रवेश करती हैं, जिनमें कररुआ, लोकायन, भूतही, पंचाने, महाने, कोईठवा, कठौतीय, नोनिया आदि नदियां हैं। इन सारी नदियों की लंबाई टाल क्षेत्र में करीब 200 से अधिक किलोमीटर में है। करीब तिरसठ चिन्हित पेन सहित 100 से अधिक पेन इस टाल क्षेत्र में है, जिनकी लंबाई करीब 400 किलोमीटर तक है। मानसून के समय में इन्हीं नदियों और पेन से होकर पानी टाल क्षेत्र में आता है और जम जाता है। ये पानी तब तक टाल क्षेत्र से नहीं निकलता जब तक गंगा का स्तर ऊंचा रहता है। जैसे जैसे गंगा नदी का जल स्तर कम होता है, ताल का पानी पेन और हरोहर नदी से होते हुए गंगा में निकल जाता है। दो तीन दशक पहले पंद्रह से बीस दिनों में पानी निकल जाता था और उसके पंद्रह बीस दिन बाद बुआई का काम शुरू हो जाता था, लेकिन अब स्थिति बदल गई है। अब ताल क्षेत्र में पानी बुआई के निर्धारित समय से बीस पच्चीस दिन बाद निकलता है, जिससे कि खेती देरी से करने पर किसानों के हिस्से में सिर्फ नुकसान जुड़ता है। इस ताल क्षेत्र में किसानों की मुख्य फसल रबी की है, जिसमें प्रमुखता से मसूर की खेती होती है। अगर पंद्रह तीस अक्टूबर के बीच बुआई हो जाती है तो फसल अच्छी होती है, लेकिन विगत दो वर्षों में जल स्तर निकासी निर्धारित समय पर न होने के कारण फसलों की बुआई में यह देरी होती रही है और देरी का कारण बनी है, जिससे फसलों की क्षति और किसानों की लागत की बर्बादी हो रही है। यहाँ के किसानों के लिए यह आपदा जैसा है। ताल विकास समिति के संयोजक आनंद मुरारी बताते हैं कि इसका मुख्य कारण गंगा की तलहटी में जमा गाद है। गंगा की तलहटी में गाद जमते जमते करीब चार पाँच फुट ऊंची हो गई है। आनंद मुरारी आगे कहते हैं कि अक्टूबर 2017 में mokama tal में प्रधानमंत्री की एक सभा थी, जिसमें तत्कालीन केंद्रीय जल संसाधन मंत्री नितिन गडकरी ने गंगा में तीन मीटर गाद की सफाई के लिए वादा किया था, लेकिन वो वादा कहाँ गया किसी को नहीं पता। गंगा की तलहटी में गाद इतना जमा हो गया है जिससे कि वो टाल के कई क्षेत्रों में एक दूसरे के बराबर हो गया है। इसका मुख्य कारण गंगा के ऊपरी हिस्से में निर्मित बांध और निचले हिस्से में बना फरक्का बराज है। गंगा में गाद को बहाकर ले जाने के लिए जो गति और पानी चाहिए वह नहीं मिल पा रही है। आगे भी फरक्का बराज से पानी में ठहराव होता है, जिसके कारण गाद जमते जा रही है और गाद सिर्फ गंगा की तलहटी पर नहीं बल्कि दोनों किनारों पर भी फैलती जा रही है। गाद का असर गंगा के दक्षिणी किनारे पर mokama tal ही नहीं, बक्सर से लेकर भागलपुर तक समान रूप से पड़ रहा है। गाद की वजह से गंगा की चौड़ाई भी कम होती जा रही है, जिससे कि गंगा में जल ग्रहण की क्षमता भी दिन पर दिन तेजी से कम होती जा रही है। अगर ये समस्या ऐसी बनी रही तो आने वाले कुछ सालों में बाढ़ का भयंकर मंजर किसान को देखना पड़ेगा।
mokama के रहने वाले इंजीनियर सुंदरम कहते हैं कि 1970 से टाल पर शोध कर लगभग 6 से 7 कमेटियों ने अपनी रिपोर्ट सरकार को सौंपी, जिसे सिग्मा कंपनी ने एकत्रित कर टाल योजना का रूप दिया। लेकिन bihar सरकार के जल संसाधन विभाग में यह डीपीआर वर्षों से लंबित है। करीब छह सौ उनतीस करोड़ का टाल विकास योजना आज बढ़ते बढ़ते 1800 करोड़ का हो चुका है। बावजूद इसके बीते 50 वर्षों में भी इसे पूर्ण रूप से लागू करने या bihar बजट में स्थान देने की कोई चर्चा नहीं है। सरकार समय समय पर सैकड़ों करोड़ रुपए टाल में बहा चुकी है। इन रुपयों में टाल योजना का कुछ कार्य हुआ तो है, लेकिन पूरी योजना का तीन भाग कार्य अभी भी शेष है। इस बीच नीतीश कुमार ने टाल योजना के लगभग पूर्ण हो जाने की बात सार्वजनिक मंचों से कहते रहे हैं वो, लेकिन कभी इसकी समीक्षा नहीं हुई है और ना ही किसी मीडिया चैनल ने इससे लेकर विस्तृत रिपोर्ट प्रकाशित किया है। किसी ने भी इस योजना को धरातल पर देखने की नहीं सोची कि कितना और कहां-कहां कार्य पूरा हुआ। नेताओं, सरकारी ठेकेदारों और कुछ किसानों ने भी इस टाल योजना के नाम पर निकलने वाली राशि को ऑर्गेनाइज्ड लूट का साधन बना लिया है। समाधान क्या है? यदि टाल क्षेत्र की परंपरागत खेती को प्रतिवर्ष अच्छे दर मन की निरंतरता देनी है तो जल जमाव को नियंत्रित करना होगा। इसके लिए सही समय पर टाल क्षेत्र में पानी का आना और इसका निकालना जरूरी है। इसके लिए एंटी फ्लड स्लुइस गेट बनाए जा रहे हैं, जिससे कि जल संचयन किया जा सकेगा, लेकिन इसमें अभी भी काफ़ी वक्त शेष है। अगर इसके काम में तेजी लाकर जल्द से जल्द एंटी फ्लड स्लुइस गेट का कार्य पूरा कर लिया जाए तो संभवतः किसानों को थोड़ी राहत मिल सकेगी। आनंद मुरारी कहते हैं कि सरकार को सबसे पहले गंगा नदी से गाद की समस्या दूर करनी चाहिए और जो पेन टाल क्षेत्र में है उनकी उराही कर पानी के ठहराव की उचित व्यवस्था करनी होगी। इससे बाढ़ के समय में टाल में ठहरने वाले पानी की सही से निकासी हो पाएगी और सूखे के समय अन्य नदियों में इससे पानी भी टाल क्षेत्र में आ जाएगा। इससे किसानों को सूखे और बाढ़ दोनों से राहत मिल सकेगी और संभव है कि किसान इससे दो फसलों की खेती भी कर सकेंगे। तो ये रिपोर्ट लिखी है हमारे साथी Anil Sharda ने। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें, अगर यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। हाजिर होंगे ऐसी ही एक खास रिपोर्ट लेकर किसी अन्य कार्यक्रम में। तब तक के लिए धन्यवाद।